नमशार दोस्वों आप शिवी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों घर बार छोड़ना पड़ेगा दोस्वों हम आप शिवी को बता दें कि अब आपको अपने जुनकाल में शमलने का वक्त आ गया है अब आपको कुछ बातों को लेकर शत्रक होने का वक्त आ गया है क्योंग दोस्टों हम आप शिबी को बता दी कि आने वाली दो दुनों के अंदर जो गरहों के स्तिव बनने वाली है जो गरहों में उलट फिर होने वाले है इनमें याद दर्शाय जा रहा है कि यश्मे आपके शत्रू वर्ग आपके खिलाब बड़ा ही शडिंतर रचने वाले हैं और यश्मे अगर आप शमल कर नहीं रहेंगे यश्मे अगर आप हमारी कही की बातों पर नहीं चलेंगे तो दोस्तों आप शिबी को बता दें कि यश्मे आपको शंकटों का शामला करना परशकता है और इन शिया आप बाहर बिल्कुल भी नहीं निकल पाएंगे कि दोस्वों हम आप शिवी को बता दे कि या शत्रू आप शिवी के पीछे पिछले कई शमय से लगा हुआ है और दोस्वों अगले 48 घंटों का शमय जो गरों की स्थिती है बहुती परवल है और शत्रू भी आपके उपर बहुती पूरी तरेकेशी हावी होने वाले हैं तो दोस्वों हमारा बश्या आप शिवी के यहिने वेदर रहेगा कि अगर आप कोई वीडियो देखे हो या फिर नहीं देखे हो शिवी मतलब नहीं है लेकिन दोस्वों आज के इस वीडियो को आप भूल कर भी मिश्मत कीजिएगा जी हाँ दोस्वों हम आप शिवी को बता दे कि अगर परिवार की रक्षा के लिए इस वीडियो को अन्त तक जरू देखेगा दोस्वों हमें कहते हुए या बात बहुत ही बुरा लग रहा है परन्तों यह बातों को आपके शान सामने लाना उतना ही जरूरी है जितना की जरूरी आपको इस वीडियो को देखना जिहां दोसों दोसों हम आप शिबी को बता दी कि पिछले कई शमेशी आपके पीछे बहुत शारे शत्रू लगे है जिहां दोसों जो आपको जान श्य मार देना चाहता है दोसों एक दो शत्रू नहीं है बलकि चार श्य पांच शत्रू है जो कि दोसों आपको बरवाद करना चाहता है लेकिन दोसों उन में शे तीन शे शत्रू है दोसे तीन शे शत्रू है जो कि आपको जान्शेई ही मारणा चाहता है और दोसों आप शुभी को बितायती कि यश्मे यश्ष्ट्रू ताकतवर बन चुगा है जी अदोसों और धिरे धिरे ताकतवर ही बनते जा जा रहा है आप शुभी को ब mathematics कि ये जो शत्रू है ये तीन शत्रू काफि शक्ति शाली है जो कि आपको जांशेब मारना चाहता है जी अदोसों ये चाहता है कि आप कब इनके जुनकाल से हट जाएं और ये पूरी दरशी आपके जुनकाल में राजकर्ष्ट के आपके बताई हुए बातों पर आपके जो भी बात आपने किशी को बताई है जो भी आपने लाब के मौके बताएं कोभी एशे गुपतराज किशी को बताएं उन्हें जानकर यществ आपके शार devastation को लेना चाहते हैं यक परकारश को हैं तो दोसों ये आपके जोन्गाल में आपके जग़ों पर ये राज करना चाहता है जियां दोसों हम आप शुबि को बता दें कि दोसों यश में ये जो शत्रू है काफी ताकतर बनते जा रहा है और काफी ताकतवर ये है लेकिन दोस्टों हम आप शुभी को बता दे कि ये आपके पीछे कई शालों से पड़ा है जियां दोस्टों और अब ये बहुत ज़्यादा परबल इस्तिती में है जब आपको ये जानशही मानना चाहता है क्यों दोस्टों इनका वज़ा या है आप पिछले कई दिनों से आप उन्हें जुनकाल में बहुत ही खुश नजर आ रहे हैं आप शबलताओं को प्राप्त कर रहे हैं जियां दोस्टों आप सभी को बता दे कि आपने महना से जितना ही धन को गठा किया है आप महना से परिश्रम करके जो भी खुशियां पाते हैं दोस्टों ये खुशियां भी इन्हें देखी नहीं जाती जिया दोस्टों ये आपके जान के दुश्मन बने पड़े हैं जिया दोसों और दोसों यश में आपको उन्षे शावदान होना बहुत ज़्यादा जरूरी है जिया दोसों इसलिए आज की इस वीडियो को आप भूल कर भी मिश्मत कीजिएगा जिया दोसों इन्हें अंत तक ध्यांच देखिएगा इस वीडियो में हम आपको हरी कोह बात जिनसे आप इन शारी दुसमन से बज़ पाएंगे उनसे छुटकरा भी पाएंगे और कौन व्यक्ति है इसका नाम क्या है दोसों आज की इस वीडियो में हम आपको भूल भी बताएंगे श्रंकेती देंगे जिनसे आप इन्हें अच्छी तरहके से पहचान भी पाएंगे लगा ले जिन दुसमन तो आपको कौन से बातों का ध्यान रखना है कौन से उपाएंगे को करना है और कौन से कार अब आपको नहीं करने है शारी विश्यश बात हैं वीडियो को ध्यान से दिखिएगा तो आई दुसमन बात करते हैं शरपर्थम जोभी भगवान है और बेल आइकन को भी प्रेश कर दें और शादित साथ दोस्तों कमेंड बोक्ष में शच्चे मंज्चे शच्चे हिर्देवावशी जय भुलिनात जय शनीदेव जरूर लिखेगा दोस्तों भगवान भुलिनात और शनीदेव की अशिम किर परदिश्टी आप शबी को ब् लगें कि दोस्तों ये जो शत्रू है ये आपके गुपतर शत्रू है ये आपके अपने में ही छिपे हैं जी हां दोस्तों इस बात का आपको ध्यान दखना है आपको ये नहीं शमझना है कि ये शत्रू कोई बाहरी शत्रू है या फिर बाहरी लोग आपके उपर लगा है द जी हां दोस्तों इस बात का आपको ध्यान रखना है जी हां दोस्तों शादिशाद आपको बता दे कि कई बार ये आपको परिशान किया है कई बार इन्होंने आपको इतने बड़े धोके दिये हैं जिनसे आपको बहुत ज़्यादा अफ्शोज हुआ है नुक्षान हुआ है और दोसों, कई बार एशा हुआ है, जो कि यह आपको जान से भी मारना चाहा है, जी हां, दोस्थों, कई बार इन्होंने आपके उपर एशा शणिंत रजा है, जिसे आप शमाज में आपका इज़त खराब कोजाये, आप जेल से लिजाई, बहुत बार आपको उपर एशिव परियास नों ने किया है जें दोसों बहुत शारे जातक तो जेल भी जाज सुके हैं इनकी वजशी लेकिन दोसों बहुत शारे इसे जातक हैं जो नहीं गए हैं लेकिन आपको इस बात का ध्यान रखना है कि ये जो शत्रू है बहुत ही शक्तिशाली बन रहा है कि ये आपके ही शाथ रहता है आपके ही शाथ उठना पेठना इश्का होता है इसलिए ये आपके राज को जान कर काफी सक्तिशाली होते जा रहा है तो दोस्वों आपको इस बात काव शक्त ध्यान रखना होगा और दोस्वों आम आप शुभी को बताया दे कि ये शत्रू एक नहीं है दोस्वों चार पांच शत्रू है जिन में से तीन शत्रू आपके जिनकाल के लिए बहुत ज़्यादा नुक्षान दायग बन रहा है एक प्रकार्शिक है श्रब से ज़्यादा हानी आपको इसी ने पहुंचाया है जिया दोस्वों दोस्वों आपको बताया दे कि ये शत्रू आपके ही शाथ रहते ही और दोस्तों आपके शात रहकर आपके शारे राज को जानते हैं इसलिए दोस्तों आपको बिलकुल ही बरवाद कर देना चाहता है और कई बार ये आपको बरवाद भी किये हैं कई शारे कारियों में आपको नुक्षान भी कराए हैं और बाद में आपको दिलाशा भी दिया है कि ये तो आपको किश्मत में नहीं था ये होनी था जो हो गया लेकिन दोस्तों आपको इस बात का खाज ध्यान रखना है कि अब शे आपको ये गलती नहीं करनी है जो कि हम आपको बताने वाले हैं उनसे आपको शमल कर रहना होगा और कुछ बातों का आपको भीशीर ध्यानत ना होगा। दोस्तों इस बात का आप ध्यान रखें। अगर आप कुछ गलत नहीं करेंगे तो आपका ये बाल भी बांका नहीं कर पाएगा। आप इस बात से निश्चिन रहें। कि कोई भारी दुश्मन होता तो आप लड़ लेते। लेकिन दोस्तों जब आपके अपने ही घर के लोग आपको परिशान करने में लग जाए। तो दोस्तों बहुत ज़्यादा दुख होती है, बहुत ज़्यादा तकलिफ होती है। और यह तकलिफ आप किशी और को भी बताने ही शक्ति है। हलांकि दोस्तों आप इस बात का बहुत ही खास द्यार लगें। यह शतरु आपके शाद घुमते हैं और यह आपके अपने खास आदमी हैं। ये आपको आगे बहुती मिठा बोली बोलते ही और फीड पीछे ये आपके छुरा भुखने का कारे करते ही और शामने जब भी आजाए तो दोस्तों ये अच्छी बनने का दिखावा बहुती अच्छी तिर्केश कर लेते ही और आप इन पर बहुती ज़्यादा यकिन भी कर नहीं है दोस्तों अगर शबी लोग आपकी जिशे होते तो दोस्तों इस धर्दी पर दुख दर्दों और शंकट की चमिश्या कभी भी नहीं आते जिया दोस्तों आप शबी को बतादे कि यह इंसान आपके पीट पीछे हमेशा खंजर भुकने का कार्य करते रहता है तो दोस दोस्तों आपके शत्रू आपके इनी शबातों को जानकर आपको शती भौजाने का कार करते हैं जिया दोस्तों तो आई दोस्तों अब हम आपको बताते हैं कि शत्रू शे बचने के लिए आपको कौन्शे महा उपायर को करना चाहिए फिर दोस्तों हम आपको बताएंगे कि आखिर आप अब आपको कौशे शावधानियों को रखनी है जिन्से सत्रू आपको परिशान ना करे और आपके जुनकाल में जोवी गरों के सित्धी है वे आपके शाथ दे और आप तरक्य के शियुने पर चुड़े जिया दोस्तों जिया दोस्तों बात करते हैं शर्वर्तम आपको बताते हैं कि अगर आप शत्रू का नाम जानते हैं उनके लिए अलग उपाय बताएंगे और शत्रू का नाम नहीं जानते हैं उनके लिए अलग उपाय बताएंगे जिया दोस्तों शबसे पहले अगर आप शत्रू का नाम नहीं जानते हैं तो दोस्वों एशे में आपको कौन से उपाय को करना चाहिए दोस्वों हम आप शिवी को बता दें कि अगर आप शत्रू का नाम नहीं जानते हैं दूसों इश्याक करने से शत्रु की जो बधायां होती है, शत्रु के जो विनाश कारी श्रदे Chanel होते हैं, दूसकों वो शमाप्त होते हैं, और शत्रु अपने ही जुनकाल में, श्वैहिं के ही कारियों में उलत्ती जाते हैं, जिनके कारण वह किशी अन्य के कारी में अर्चने डालने के लिए शमे ही नहीं निकाल पाती एक प्रकारश्य के हैं तो दोसों इनमें इतनी शक्ति शाली है कि शत्रू खुद के ही शिडेंतर में फस जाएंगे जिया दोसों शाद शाद हम आपको बता दें कि जो शत्रू आपको प्रिशान करना चाहेगा दोसों वो खुद ही प्रिशान होगा और कोई भी आपका च्छाकर भी बाल विमागा नहीं करपाएगा शाद शाद दोसों आपको शमिश्मे पर दुर्गा चाली शाखा भी पाट करना चाहिए इश्य भी काफी हद तक लाख होता है शत्रू का नाश होता है जिये दोसों शाद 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 दोसों एक कारगर और एक अच्चुक महा उपाय बताने जा रहे हैं जिनसे आप शत्रू का नाम जानते हैं तभी दोस्तों इस उपाय को किजिएगा जे दोस्तों ये काफी ही शक्तिशाली उपाय है इन्हें कर देने से कोई भी व्यक्ति न शोशकता है तो दोस्तों अगर आप शत्रू का नाम जानते हैं तभी इनका उपाय किजिएगा वरना दोस्तों इनका उपा ना होना चाहिए दोसो इस बात का ध्यान रखें और शाथ शाधिशा दोसों एक हरी निंब्रोट्स अपको लेना है जिसा दोसों और इन्हें ले जाकर संदिया कमें शुर्यास्त की बाद किसे शुञान जगह पर जिसल्चाहएं जहाँ चाहिए उनसे कोई दिकत नहीं है लेकिन चारों तरफ शे आने जाने के रास्ति होना चाहिए जी दोस्तों इस बात के दन रखें और आपको क्या करना है वहां पर आपको निम्बू को चार भाग में कारतना है और 6 इंच या फिर 8 इंच का गड़े खोद कर उस गड़े में अ दोस्तों चारों निम्बू को चारों दिशाओं में भेंग दना है एक प्रकार्शियों के हैं तो दोस्तों चारों रास्तों में उन्हें फेक देना है शादिसा दोस्तों आपको जो उड़त के दाल और जो चावल के दाने हैं उन्हें उसमें गटे में रखकर दोस्तों उन दोसों एक क्रिया करने के शात दिन के मातर ही दोसों आप देखेंगे कि जो आपके शत्रु है जिनका आपने नाम का जब किया है दोसों वो धीरे धीरे विनाश होने लगेंगे उनका बरवादी शुरू हो जाएगा जिया दोसों और वो अगर आपके अपने हैं शगिश मंद शड़ेंतर हो शकता है, आपके लिए भी विकट परिस्ति बन शकती है, तो इस बात का आप ध्यान रखेगा, शादिशा दोस्तों आगे आपको क्या करना है, दोस्तों एक और बात, घर्शी कभी भी किशी कार के लिए जाएं, तो किशी भी इंसान को बताएं नहीं, कि हम इस जगह पर जा रहे हैं, इस कारी के लिए जा रहे हैं, जे दोस्तों इस बात का आप ध्यान रखें, अपने बात को अपने राज को हमेशा गुपत रखें, ये आपके लिए बहतर होगा, आपको अपने आप में ही हर बातों को रखना है, इस बात का आप ध्यान रखें, जे दोसों आप शुभी को बता दें कि यश में आपको बहुत इप महत्मुन बातों का ध्यान रखना होगा। आपका मित्र किया काउं में लड़ाई जगरा हो रहा हो तो दोसों वहां से आपको हट कर घर की और आ जाना है। आपको अपने घर का गुप्त युजना एवंग नई कारवार की शुरुवात करना चाह रहे हैं। दोसों ये शब बातों की जो कोई भी खबर किशी भी किशी भी इंसान को ना दे। चाहे आपके कितना भी शगे जित्रदार हो या फिर किशी भी शगे शुमंदी हो। जे दोसों शादिशाद आपको बता दें कि घर में किशी का शादी कर रिष्टा टूटा हुआ है। दोस्तों मुश्य भी फशाना चाहा है। कई बार आपको कोट के चकर भी भी लगना चाह है जील के चकर में भी वह पड़ोने चाहा है जी दोसों कई बार उनकी कोशिज शफल भी हुए है लेकिन भगवान भुलिनात की किड़ आपके शाथ होने के कारण दोस्तों कई बार आप झुट भी गये है उस शमच्याएं आपके शाद से हट भी गया है जी है दोसों शाद शाद आपको बता दे कि अगर गाओं शमाज में रिस्ता मानते हैं तो दोसों वह आपको लक्ष रखता है थोड़ा ध्यान से शमझना है कि दोसों इस बात को आपको लंबे शमझ से कई बार प्रयाश करने का प्रयाश कर चुका है जेल भीजने का भी प्रयाश कर चुका है दोसों शीदे शब्दों में कहें तो दोसों आपके जान लेने का भी प्रयाश बहुत शारी लोग कर चुके हैं जे दोसों ध्यान से सोचेंगे तो कुछ दोसों आपको शमय में भी आजाएगा उची आपको शतरक रहना होगा और कभी भी उनके कुछ बातों में आपको कुछ भेजना नहीं है, कोई बात कहेगा, कुछ भी बातों में आपको खितना भी चाहे लालस देगा दोसों उनके बातों में आपको आकर कोई भी कार नहीं करनी है इस बात के बशाब ध्यान रखें नहीं तो दोसों मुश्यबत में ये आपको डाल सकता है और दोस्तों या शमय घर की आशपाश के लोग आपको इस में अपने पतनी बच्चों के खिलाबे आपको भढ़का सकता है जी दोस्तों आपको उश् temptation से भी आपको शत्रक्रेना होगा और दोस्तों उश्के बाद दोस्तों इक शब्दों में कहें तो इंशान आपको चाहता है कि केशिए आप अपनों में ही लड़कर अपनों में ही कट कर दोसों अपना नुक्षान कर बेठें और ये बिना कुछ किये ही आपके लाब लिशके जिहाँ दोसों यो के हैं तो शाप मिंगी मर जाए और लाठी भी ना तूटे दोसं अशाष शर्यंत ये आपके खिलाफ रज्टे ही तो दोस्वूं इन शबी बातों को लेकर शावधान रहना है और शतुर्य के लिए आपको उपाई करना है और दोस्वं उनके लिए आपको निष्चे निट रहें कि ये शत्रु आपका बाल भी बांकार नहीं करपाएगा जिन दोस्तों, शाधिशा दोस्तों आगे हम कुछ आपको महत्पूर्ण बात बताने वाले हैं जिन से दोस्तों आपके जुनकाल किये और भी बहुत शारी कारे आपके लिए बहुत यहशान हो जाएंगे जैसे कि दोसों आपकी कोई भी शरीश अमन्नी हो जिनको पेशा देना बहुत ज़्यदा वोज़क है जो आप शी पेशा मांग रहा है तो दोसों इस बात कर ध्यान रखेगा कि पेशा मांगते श्मे आप उन्हें दे दीजेगा लेकिन दोस्तों उधार कहने की बात उन्हें मत बोलिएगा दोस्तों अगर वो कहे कि हम उधार मांग रहे हैं तो दोस्तों पेशा बिल्कुल भी मत दिजेगा दोस्तों अगर वो कह रहे हैं कि दोस्तों यह पेशा हम इस काम में लगाएंगे तो दोस्तों आप उन्हें पेश यही माता लक्षमी को विदा कर रहे हैं इस बात को भी आप द्यान में रखेंगा इनुझे परिशानी आपकी घराश चकती है तो दोसों धन की दिकत इनहीं करने से होती है अगर आप इस बात को शब्च गए तो दोसों आपके जुनकाल में माता लक्षमी हमेशा प्रिशन रहेंगी जी हैं दोस्तों शादे शाद दोस्तों हम आप शिवी को बदा दें कि कोई भी आपके रोजगार में शत्रू बन रहा है तो दोस्तों उसके लिए आपको कौशे उपाय करना चाहिए दोस्तों इन दातों को आप ध्याश शुनिएगा दोस्तों आप किन्नर को हरे रंग का वस्तर दान करें हरे रंग के चूड़ी आप उन्हें दान कर सकते हैं इसी दोस्तों जो भी अकाल आपके घर में आ रहा है जो भी बधाएं आपकी जुनकाल रूजगार में आ रही है जो भी बड़ी मुश्यबत हो कितने भी बड़ी मुश्यबत हो दोस्टों वह मुश्यबत शमाप्त हो जाएंगी इस यह आपको जुटकारा मिल जाएगा और देखते ही आपके जो आर्थिक्सति है घर की वह भेतर होने लग जाएगा यानि कि दोस्तों इस उपाइश आपकी धनकी शम्मंदित जो भी शमीशा है वो शबी शमापत हो जाएगे धर में बिरत्ती होना प्रारम हो जाएगा नई रोजगार की प्रयापति होगी शादिशा दोस्तों जो लोग नई रोजगार की जो है कामना कर रहे थे उन्हें मन्चाहर रोजगार भी इन्चे मिलती है तो दोस्तों ये जो उपाय है बहुती शिद उपाय है इन्हें आप जरूर ही किजिएगा शादिश साथ दोस्तों आप शिवी को बता दे कि माता लक्षमी को प्रिशन के लिए आपको मालक्षमी का शुक्त का भी पाट करना चाहिए जे दोस्तों मालक्षमी के लिए जो उसका मंत्र है ओम भूर भूवश्वाहा दोस्वों इस मंत्र काफी आपको रोजाना पाट करना चाहिए इस बात के धरकें अगर रोजाना नहीं कर सकते हैं तो दोस्वों शुकरवार के दिन आप आवशे किजिएगा अगर आप बाहर में हैं काम में कारे रथें तो दोस्वों शुकरवार के दिन किजिएगा अगर आप घर में हैं तो दोस्तों आप रोजाना भी शुबट उटकर कर सकते हैं ना दोकर बिल्कुल ही पुजापाट की शिमागरी को लेकर दोस्तों आप इस उपाय को किजी का बहुत ही कारगर उपाय है इसे दोस्तों घर में माता लक्षमी का वाश रहता है और धन की वर दोस्तों आपको क्या करना है उसके लिए आपको शनिवार या फिर मंगलवार के दिन शुरुदेव होने से पहली पीपल के पेड़ में जल अर्पित करना चाहिए इस यह आपके घर में ब्रिद्धी होने लगेगा जिया दोस्तों धन में काफी आपको बढ़तरी देखने को म बढ़ेगा रुजगार कारवार में आपको नए उम्मेदें दिखाए देंगी नए अपरजूंटी आपको मिलेंगी और आपका कार देखते ही देखते बढ़ता चले जाएगा जी हां दोस्तों शादे शाद हम आपको बता दे कि अगर आप अपने जुनकाल में आर्थिक तंगियां शे बहुत ज़्यादा प्रिशान है तो दोस्तों आपको करन्याओं का शमान करना शुरू कर देना है यानि कि दोस्तों इस तरी का आपको अपमान करने शे बचना है जी हां दोस्तों हरोज आप शिवी को बिदा दें कि जो भी वक्ति अपने जुनकाल में किशी भी इस्तरी वर्ग के लोगों को आप अपमान कर देते हैं तो दोस्तों इस धनकी शमस्ची आपके जुनकाल में आती ही है चाहे आप कितनी भी बड़ी नोकरी कर रहे हो शर्विश कर रहे हो या फिर कोई भी बड़ा धन्द आपका क्यों न चर रहा हो जे दोस्तों इस बात क मान लक्षमी का वाश माना गया है मान लक्षमी का शरूत माना गया है जी दोस्तों चाहे वह इस्तरी कितना भी गलत कर रहे हो या फिर कोई भी कार कर रहे हो उसके उपर माता लक्षमी का शरूत माना जाता है तो दोस्तों आपको कभी भी किशी भी औरत को आप शब्द नह को मिलेगा कभी भी आप धन को लेकर पिश्यान नहीं रहेंगे तो दोसों इस बातों को आप ध्यान रखें तो दोस्वों यह जो उपाय है यह आपके लिए बहुत ते महत्वन उपाय है इन्हें आपके जेगा तो दोस्वों फिर मिलते हैं नए वीडियो में तब तक कि शुब हो मंगल में हो धन्यवाद